नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश शर्मा chart analysis चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताएंगे कल के दिन के कुछ ऐसे स्टॉक्स जिनमें अगर आप ट्रेड बनाएंगे तो आपको अच्छा खासा मुनाफा हो सकता है। बात करेंगे आज के दिन के बारे में कि आज के दिन हमने कौन से कौन से स्टॉक आपको रिकमेंड करे थे और उनमें आज क्या हुआ। तो दोस्तों ये जो वीडियो है बेस्ड रहेगी technical analysis के ऊपर, क्योंकि हमारा जो चैनल है उन लोगों के लिए है बस जो technical analysis को लेके काफी सीरियस है। अगर आप एक एडवांस technical analysis सीखना चाहते हैं तो ये जो चैनल है आपके लिए बिल्कुल काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। तो वीडियो काफी एजुकेशनल है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर दिखेगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना मत भूलिएगा। अब हम बात करते हैं आज के दिन के बारे में, बात करेंगे कि आज के दिन ऐसे कौन से कौन से स्टॉक है जो हमने आपको टेलीग्राम चैनल पर रिकमेंड करे थे। तो यहां पे पहला जो स्टॉक आपको बताया था वो था दोस्तों बजाज फिनसर्व। बजाज फिनसर्व में आज एच फोर के चार्ट पे यानी कि फोर ऑरली चार्ट पे बहुत ही जबरदस्त पैटर्न देखने को मिला था, जिसको बोलते हैं दोस्तों बेरिश हेरेमी। तो क्या करेंगे दोस्तों, यहां पे जैसे कि आप पीछे देख रहे हैं दस हजार चार सौ के आसपास हमने आपको रिकमेंड करा था कि आप बजाज फिनसर्व में अपनी पोजीशन शॉर्ट में बना सकते हैं। तो दोस्तों अब हम इसका पूरा रिव्यू करेंगे और आपको बताएंगे कि बजाज फिनसर्व में किस तरीके से हमने जो रिकमेंडेशन दी थी उसमें टारगेट आया। तो यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको अब बजाज फिनसर्व के चार्ट पे लेके जाता हूं और यहीं पे आपको ठीक से समझाता हूं। तो यहाँ पे बजाज फिनसर्व का चार्ट हमने यहाँ पे लगा दिया और यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसके एच फोर के चार्ट पे लेके जाते हैं। तो एच फोर के चार्ट पे यहां पे देखेंगे दोस्तों काफी टाइम से इस स्टॉक में अप ट्रेंड देखने को मिला था और यहां पे दोस्तों एक पैटर्न बना था बजाज फिनसर्व में जिसको बोलते हैं बेरिश हेरेमी, बेरिश हेरेमी पैटर्न। अब ये जो बेरिश हेरेमी पैटर्न है ये बना था दोस्तों एच फोर के चार्ट में, फोर आवरली चार्ट में, यानी कि जिसमें चार घंटे में एक कैंडल मिलती है। अब आपको पता है दोस्तों जब भी आप काम करते हैं टेक्निकल चार्ट पे तो ऐसा नहीं है कि आप पांच मिनट का चार्ट देख रहे हैं या सिर्फ दस मिनट का चार्ट देख रहे हैं या फिर आप कोई एक ही टाइम फ्रेम का चार्ट देख रहे हैं। यहाँ पे हमें टाइम फ्रेम्स को चेंज भी करना पड़ता है। अगर आप आवरली का चार्ट देख रहे हैं तो आपको थर्टी मिनट के चार्ट पे भी चेक करना पड़ेगा, इसके साथ साथ आपको फोर आवरली का डेली का चार्ट भी चेक करना पड़ेगा और टाइम फ्रेम का कॉम्बिनेशन दोस्तों बहुत ज्यादा जरूरी है। तो यहीं पे हमें क्या करा, फोर आवरली चार्ट पे हमें पैटर्न देखने को मिला और जब ये स्टॉक दोस्तों यहाँ पे चल रहा था दस हजार चार सौ के आसपास, तब हमने आपको रिकमेंड कर दिया था इस पोजीशन में, यानी कि इस स्टॉक में अपनी पोजीशन शॉर्ट में बना सकते हैं। इसके बाद दोस्तों इसमें लो कितना बना, अगर लो के बारे में बात करेंगे तो दस हजार चार सौ पे तो आपको बोला था शॉर्ट करने के लिए और लो बना है दोस्तों इसमें अगर मैं बात करूं दस हजार एक सौ तेरह रुपए का। तो दोस्तों देखेंगे तीन सौ पॉइंट्स हमें बजाज फिनसर्व में आज इंट्राडे में मिल गए हैं। वो कैसे? क्योंकि हमने यहाँ पे Candlestick pattern का यूज किया था जिसको बोलते हैं बेरिश हेरेमी। इसलिए कहता हूं कैंडलस्टिक अच्छी तरीके से सीख लीजिए, क्योंकि अभी मार्केट क्या है दोस्तों, अगर इसके बारे में बात करेंगे अभी मार्केट क्या वन साइडेड मार्केट है और वन साइडेड मार्केट में छोटे छोटे पैटर्न अगर आपको मिलते हैं तो इंट्राडे में profit बुकिंग भी कर सकते हैं। तो ये जो प्राइस एक्शन के बारे में बात कर रहा हूं, Candlestick pattern के बारे में बात कर रहा हूं, ये सीखना काफी ज्यादा जरूरी हो जाता है। अब यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, दूसरा चार्ट देखेंगे वो है पीएफसी का। पीएफसी में दोस्तों हमने एक सौ बत्तीस पॉइंट छह पाँच पे बोला था, सेल रिकमेंड करी थी। क्या रीजन था उसके बारे में बात करेंगे। तो क्या करेंगे, पीएफसी के चार्ट पे जाएंगे और यहीं पे जाके यहाँ पे देखते हैं। अब ये क्या करेंगे दोस्तों, ये जो चार्ट था, ये जो चार्ट था दोस्तों ऑर्ली का चार्ट था। ऑर्ली के चार्ट पे हमने यहाँ पे बोला था सेल रिकमेंड करा था। रीजन क्या था दोस्तों, सेम वही पीएफसी में यहाँ पे मैं लिख देता हूं स्टॉक का नाम पीएफसी और पैटर्न का नाम है सेम दोस्तों बेरिश हेरामी। अब आप देख रहे हैं दोस्तों बेरिश हेरामी देखने को क्यों मिल रहा है। अब ये दो स्टॉक बताए, दोनों स्टॉक्स में बेरिश हेरामी क्यों मिले उसका रीजन भी मैं आपको बताता हूं। क्योंकि बेरिश हेरामी यानी कि एक बुलिश कैंडल जिसमें एक स्पाइक देखने को मिलता है और साथ में एक बेरिश कैंडल होती है। तो जब मार्केट में एक स्पाइक देखने को मिलता है, यानी कि अगर अप ट्रेंड में आपको स्पाइक देखने को मिला तो ये वाली कैंडल में क्या है, यहाँ पे वॉल्यूम ज्यादा है, इसको बोलते हैं मारूबोजो कैंडल। और नेक्स्ट जो कैंडल है वो स्मॉल बेरिश कैंडल है। थर्ड कैंडल क्या है, बेरिश है। हमने आपको जो रिकमेंड करा था एक सौ बत्तीस पॉइंट छह पाँच पे रिकमेंड करा था सेल करने के लिए, और इसने दोस्तों जो लो बनाया है इंट्राडे में, अगर बात करेंगे दोस्तों यहां लो बना है एक सौ उनतीस पॉइंट पाँच पाँच का। तो कहने का मतलब है दोस्तों यहां पे भी हमें थ्री पॉइंट्स किसमें मिले हैं दोस्तों, पीएफसी में मिले हैं। तो आशा करता हूं जैसे आपने बजाज फिनसर्व में profit बुक करा है वैसे ही आपने पीएफसी में भी profit बुक किया होगा। तो रीजन दोस्तों मैंने आपको बता दिया। और यहां पे एक चीज और है दोस्तों कहना चाहूंगा, क्योंकि मार्केट अप ट्रेंड में तो है तो यहां पे रिवर्सल आपको ज्यादा देखने को मिलेंगे। रिवर्सल के लिए आपको थर्टी मिनट का चार्ट भी देखना, ऑर्ली का चार्ट भी देखना, फोर आवरली का चार्ट भी देखना पड़ेगा। अब यहां पे बजाज फिनसर्व में हमने जो पोजीशन शॉर्ट में बनाई थी वो फोर आवरली के चार्ट पे थी। बस यहां पे बात करूंगा, ये जो चार्ट था दोस्तों एच वन का चार्ट था। अब यहां पे एक और चीज है दोस्तों जो बताना चाहूंगा वो ये है कि तीसरा जो स्टॉक था वो था दोस्तों अपोलो हॉस्पिटल, और उसमें जो टाइम फ्रेम मैंने चेक करा था, यानी कि हमने जो टाइम फ्रेम चेक करा था वो था थर्टी मिनट। तो थर्टी मिनट के हिसाब से दोस्तों यहाँ पे हमें एक इवनिंग स्टार देखने को मिला था। तो यहाँ पे क्या करेंगे, अपोलो हॉस्पिटल के चार्ट पे जाएंगे और यहीं पे दोस्तों यहाँ पे इसकी एनालिसिस करेंगे। तो अपोलो हॉस्पिटल का चार्ट हमने क्या करा, थर्टी मिनट का यहाँ पे लगा दिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, ये देखेंगे यहाँ पे ये देखेंगे थर्टी मिनट के चार्ट पे हमें यहाँ पे इवनिंग स्टार देखने को मिला था, और इसके बाद क्या है, ये यहाँ पे क्या कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है। अब ये वाला जो स्टॉक है दोस्तों, इसके बारे में अगर मैं बात करूं, अपोलो हॉस्पिटल का जो स्टॉक है ये यहाँ पे क्या कर रहा है, पूरा कंसोलिडेट कर रहा है और यहाँ पे नेगेटिव डाइवर्जेंस हमें देखने को मिल रहे हैं। अगर हम ओवरऑल चेक करते हैं, इवनिंग स्टार दोस्तों हमें यहाँ पे मिल गया है, यहाँ पे इवनिंग स्टार, स्टॉक का नाम है अपोलो हॉस्पिटल और यह है थर्टी मिनट का चार्ट। मैं यहां लिख देता हूं थर्टी मिनट का चार्ट है। तो यहां पे दोस्तों कहना चाहूंगा कि यहां पे भी आपको एक बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। तो हमें थर्टी मिनट का चार्ट भी चेक करना है, हमें आवरली का चार्ट भी चेक करना है, हमें फोर आवरली का चार्ट भी चेक करना है। तो टाइम फ्रेम को दोस्तों चेंज करना बहुत ज्यादा जरूरी है। कई बार हम ये गलती करते हैं कि हमने मान लो कि अपोलो हॉस्पिटल का चार्ट देखा और जैसे मैंने आपके सामने लगाया, मैंने पांच मिनट का चार्ट देख लिया। अब पांच मिनट मुझे कोई भी Candlestick pattern देखने को नहीं मिला तो इसका मतलब ये थोड़ी ना कि और टाइम फ्रेम्स में नहीं मिलेगा, मुझे पंद्रह मिनट भी चेक करना पड़ेगा। यहाँ पे अगर हम देखते हैं मुझे थर्टी मिनट भी चेक करना पड़ेगा, मुझे फोर आवरली भी चेक करना पड़ेगा, मुझे आवरली का चार्ट भी चेक करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि भैया कौन से कौन से टाइम फ्रेम्स में हमें पैटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है थर्टी मिनट में पैटर्न बनता है, आवरली में कंफर्मेशन और ज्यादा आती है, फोर आवरली में कंफर्मेशन आती है, तो स्टॉप लॉसेस तो छोटे हो जाते हैं बट टारगेट बहुत ज्यादा बड़े होते हैं। अब यहाँ पे ना मेरी बात से कंफ्यूज हो रहे होंगे, इसलिए मैं आपको कहता हूं कि हमारा जो technical analysis का ऑनलाइन कोर्स है उसमें हमने बताया कि छोटे स्टॉप लॉस से बड़ा टारगेट आप कैसे ले सकते हैं, उसके ऊपर भी एक स्ट्रेटेजी है जो हमने अपने ऑनलाइन कोर्स में समझाई है। बट स्ट्रेटेजी के बारे में मैं बोलना चाहूंगा दोस्तों, स्ट्रेटेजी आपको तब समझ में आएगी जब आपको बेसिक समझ में आएगा। तो बेसिक सीखना बहुत ज्यादा जरूरी है। आप डायरेक्टली स्ट्रेटेजी पे चले जाते हैं, जी मुझे कोई ऐसी स्ट्रेटेजी समझा दो जिससे मैं काफी पैसा कमा लूं, ऐसा नहीं होता। आपको पहले बेसिक अपना स्ट्रॉन्ग करना पड़ता है। बेसिक को स्ट्रॉन्ग करेंगे तो ही स्ट्रेटेजी बनेगी। और ऐसी बहुत सारी स्ट्रेटेजी है जो आप खुद से दोस्तों इंट्रोड्यूस भी कर सकते हैं, खुद से आप बना भी सकते हैं, खुद से क्रिएट भी कर सकते हैं। यानी दोस्तों जो आपका बेस है वो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, पिलर मजबूत होगा दोस्तों, अगर कहना चाहूंगा नींव मजबूत होगी तभी दोस्तों आपकी जो बिल्डिंग है ना, यानी कि आपकी जो इमारत है वो स्ट्रांग होगी। अगर आपका नींव ही कमजोर है ना तो आप कितनी बड़ी इमारत बना लो वो आखिर बार ढाई जाएगी। तो यहाँ पे कहना चाहूंगा दोस्तों, यहाँ पे मैंने आपको तीन स्टॉक रिकमेंड करे थे। अब यहां पे जाते हैं दोस्तों असली चीज पे। असली है हमारा private channel, private Telegram channel, जिसमें हम बहुत सारे मैसेजेस करते हैं। अगर आपने देखो एक चीज है, अगर आपने हमारा फ्री वाला ग्रुप ज्वाइन नहीं करा है जो Chartanalysis का जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, तो आपको क्या करना है, आपको जाना है, लिखना है Chartanalysis, लोगों हमारी पहचान है, इसको जाके जल्दी से आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों Chartanalysis के साथ साथ हमारा एक प्राइवेट टेलीग्राम चैनल है, ये हमारे अपने कोर्स के स्टूडेंट्स को हम यहाँ ऐड करते हैं। तो यहाँ देखिए कितने सारे मैसेजेस हमने आज करे हैं, जैसे सेंचुरी टेक्सटाइल है, कोलपाल है। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पे देखूं, ये देखेंगे दोस्तों, मैं नीचे से स्टार्ट करता हूँ DLF में। अगर मैं DLF के लिए बताऊं दोस्तों तो DLF मैं कल के लिए आपको बता देता हूँ, जैसे कि मुझे कुछ स्टॉक है जो कल के लिए भी आपको रिकमेंड करने हैं। तो यहाँ पे ना एक स्टॉक है DLF, यहाँ पे अगर देखेंगे तो DLF में ना कल के लिए मैं आपको बता देता हूँ बहुत ही जबरदस्त स्ट्रेटेजी, स्ट्रेटेजी का नाम मैं बेसिकली ले रहा हूं, बट यहाँ पे मैं बता देता हूं कि यहाँ पे ना हमें एक पैटर्न बहुत बढ़िया देखने को मिला DLF में, जिसको बोलते हैं evening star, evening star in D L F, D L F, ठीक है जी। और ये जो पैटर्न बना हुआ है ना, ये डेली का, डेली के चार्ट पे बना हुआ पैटर्न है। तो कल के दिन ना एक चीज आपको बोल देता हूं, कल के दिन अगर DLF ब्रेक कर देता है three one three point three zero, तीन सौ तेरह रुपए तीस पैसे का लो ब्रेक कर देता है, तो आपको क्या करना है, यहां पे स्टॉप लॉस लगाना है थ्री ट्वेंटी एट का। अब आप बोलेंगे भैया तीन सौ अट्ठाईस रुपए का एस एल बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, ज्यादा बड़ा एस एल है। तो आपको क्या करना है, आप चाहे तो फ्यूचर में भी पोजीशन बना सकते हैं, नहीं तो ऑप्शंस करें वो ज्यादा बेटर है। आप एक काम कर सकते हैं, आप इसकी कॉल राइटिंग भी कर सकते हैं। तो कहना का मतलब यह है दोस्तों, आप तीन सौ तेरह रुपये तीस पैसे के नीचे पोजीशन शॉर्ट बना सकते हैं तीन सौ अट्ठाईस के एस एल के साथ। और इसमें अगर इसमें दोस्तों बात करूं टारगेट की, तो टारगेट मुझे जो इसमें लग रहा है वो टू एटी के आसपास का, टू एटी से टू एटी फाइव का टारगेट लग रहा है। तो कहना चाहूंगा हमारा जो चैनल है एक एजुकेशनल चैनल, अगर बताया गया हमारे किसी स्टॉक पे कोई ट्रेड बनाते हैं तो वो रिस्क आपका अपना है। तो ट्रेड लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से उसकी सलाह जरूर ले ले, और क्योंकि दोस्तों profit भी आपका है और लॉस भी आप ही का है। तो यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, DLF आपको बताया था, इसके बाद बजाज फाइनेंस आपको बताया है, nifty में दोस्तों पैटर्न बना हुआ है, इंडसइंड बैंक, इसके साथ साथ रैमको, अदानी पोर्ट, बहुत सारे स्टॉक्स हैं दोस्तों जिसमें पैटर्न्स देखने को मिले हैं। तो ये जो ग्रुप है ना दोस्तों, इसकी मैं बात करूं जो हमारा प्राइवेट ग्रुप है, तो दोस्तों यहाँ पे मैं एक चीज कहना चाहता हूँ, ये जो ग्रुप है वो एक स्कैनर का काम करता है। अब क्या है, जैसे आपको technical analysis आता है, बट technical analysis तो आपको आता है, बट ना आप स्टॉक को सर्च या फिर फाइंड अच्छी तरीके से नहीं कर सकते, क्योंकि आप एक बारी में कितने सारे स्टॉक्स देखेंगे। तो इस ग्रुप है स्कैनर का काम करेगा। यहाँ पे जितने जिस भी स्टॉक में कोई भी पैटर्न बनेगा उसकी फोटो क्लिक करके यहाँ पे हम सेंड कर देते हैं, उसका नाम, उसका टाइम फ्रेम और इसके साथ साथ दोस्तों उस पैटर्न का नाम। तो वहां से क्या होता है दोस्तों, ये जो ग्रुप है लर्निंग के साथ साथ अर्निंग का भी काम करता है। तो आपको ज्यादा स्टॉक ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ती, यहाँ से आपको सारे स्टॉक्स मिल जाते हैं। जो हमारा फ्री वाला चैनल है, जो chartanalysis, जो हमारा पब्लिक चैनल है, उसमें हम ज्यादा मैसेजेस नहीं करते, यहाँ पे हम ज्यादा मैसेजेस करते हैं, बट यहाँ पे हम किसी भी तरीके की टिप्स नहीं देते। कई लोगों के कॉल आते हैं, कहते हैं जी आप टिप्स देते हैं, जी हम टिप्स नहीं देते, हम चार्ट सेंड कर देते हैं। हम जो आपको वीडियोस देते हैं, वीडियो से आपको टेक्निकल सीखना है और यहाँ से आपको चार्ट उठाना है और उसके हिसाब से आपको ट्रेड करना है। और कहना चाहूंगा दोस्तों, अगर आपको इस तरीके का technical analysis सीखना है तो आपको क्या करना है, आपको जाना हमारी वेबसाइट पर। वेबसाइट है W W W dot chart analysis dot co dot in, जो आप पीछे देख रहे हैं। यहाँ पे जाके आपको सिर्फ और सिर्फ लॉग इन करना है, यूजर आईडी क्रिएट करना है, ओ टी पी पासवर्ड आएगा। उसके बाद दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, हमारा technical analysis का कोर्स परचेज कर सकते हैं, जिसकी फीस है मात्र सेवन ट्रिपल नाइन, जिसमें candlestick pattern, chart pattern, indicator, Dow theory, Elliott wave theory, time frame का कॉम्बिनेशन, डिमांड सप्लाई और साइकोलॉजी सिखाई जाती है। कहना चाहूंगा दोस्तों हमारे पास ऑप्शन का भी कोर्स है, चाहे तो आप ऑप्शन भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों सपोर्ट की बात करेंगे, सपोर्ट क्या दे रहे हैं, सपोर्ट आपको दे रहे हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो आप डायरेक्टली मुझसे बात करेंगे, मुझसे मुझे कॉल कर सकते हैं, मैं आपको कॉल रिसीव भी करूंगा, आपकी क्वेरी भी सॉल्व करूंगा। दूसरा दोस्तों कहना चाहूंगा, आप हमारा कम्युनिकेट व्हाट्सएप से भी कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल आपको मिलेगा लाइफ टाइम के लिए। संडे को हम फ्री वेबिनार करते हैं, संडे को भी दोस्तों आप अपने जो क्वेश्चन है वो पूछ सकते हैं। संडे को हमारा जो वेबिनार है फ्री रहता है और ये जो सपोर्ट है दोस्तों लाइफ टाइम के लिए मैं आपको देता हूँ। साथ साथ कहना चाहूंगा वीडियोस का कंटेंट और क्वालिटी बहुत अच्छी है, वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं, पी डी एफ फाइल आपको मिलेगी। और साथ साथ दोस्तों कहना चाहूंगा बीच बीच में मीटअप भी करते हैं। और कल के दिन के स्टॉक के लिए मैंने आपको जैसे DLF बता दिया, आपको इसके साथ अपोलो हॉस्पिटल आपको बता दिया। इसके अलावा भी बहुत सारे स्टॉक्स हैं दोस्तों जिसमें पैटर्न देखने को मिले हैं। अच्छा, एक पैटर्न एक स्टॉक और आपको दिखा देता हूं दोस्तों, बता देता हूं, जो है जुबिलेंट फूड। जुबिलेंट फूड में भी दोस्तों एक बहुत ही जबरदस्त पैटर्न देखने को मिला है। और यहाँ पे क्या करेंगे, ऑर्ली चार्ट पे जाएंगे और यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, ये भी स्टॉक दोस्तों कल के लिए आप अपनी रडार में रख लीजिएगा। जुबिलेंट फूड है दोस्तों और यहाँ पे दोस्तों मिल गया हमें शूटिंग स्टार। अब ये देखो शूटिंग स्टार हमें मिला है जुबिलेंट फूड पे और शूटिंग स्टार के साथ साथ दोस्तों सेलिंग की कंफर्मेशन आ चुकी है। और कहना चाहूंगा ये भी स्टॉक दोस्तों अपनी रडार में रखिएगा, इसमें भी आपको कल गिरावट देखने को मिल सकती है। तो ये जितने भी स्टॉक्स है दोस्तों हमें मिलते हैं टेलीग्राम चैनल से, और टेलीग्राम चैनल का हिस्सा बनना है तो आपको हमारा कोर्स लेना पड़ेगा। कोर्स लेंगे दोस्तों आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। अट्ठाईस वीडियोस हैं और इतना डेप्थ में दोस्तों उसमें सिखाया है, और जो भी सिखाया है दोस्तों उसमें टेन परसेंट थ्योरी है और नाइंटी परसेंट प्रैक्टिकल है। तो बिल्कुल वो आपके दिमाग में हिट करेगा। ऐसा नहीं है कि हमने सिर्फ और सिर्फ वहां पे आपको सिर्फ एक स्पीच सुना दी या फिर आपको थ्योरेटिकली आपको बता दिया, ऐसा नहीं है। उसमें उसमें हमने इतना प्रैक्टिकली उसमें सिखाया हुआ है कि डायरेक्टली आपको हिट करेगा दिमाग पे। और अगर आप इसमें प्रैक्टिस करते हैं ना, एक से डेढ़ महीने की प्रैक्टिस कर लीजिए दोस्तों, आपकी एक्यूरेसी भी सेवेंटी से एट्टी परसेंट की हो जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों एक चीज और कहना चाहूंगा, अगर आपको अपना डीमैट अकाउंट ओपन कराना है किसी अच्छे ब्रोकर के साथ, मैं अच्छे ब्रोकर की दोस्तों बात कर रहा हूं, तो दो ब्रोकर के लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, एक डिस्काउंट ब्रोकर है और एक फुल सर्विस ब्रोकर है। उनमें से किसी भी ब्रोकर के पास आप डीमैट अकाउंट ओपन करा लीजिए। मैं आपको संडे का जो वेबिनार है लाइफ टाइम के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट दूंगा। तो आशा करता हूं दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।